गर का बेदी ही लंका डहा है ये मुहावरा तो आपने कई बार सुना ही होगा अब ऐसा ही एक मामला मेडिकल चौक सिर इंडियन ओयल पेट्रोल पम से सामने आया है वहां लोकरी करने वाले एक व्यक्ति नहीं पेट्रोल पम से पैसे चरा लिये हाला कि इस मामले में आरोपी क को गिरफतार किया गया है ऐसी जानकारी वरिष्ट पुलिस सरीक्षक राजीन रुकुमार सानत ने साजा की मिली जानकारी के नुसार आरोपी धर्मेंद्रम मिश्रा ये इमामवाडा पुलिस स्थाना अंतरगत आने वाले मेडिकल चॉक सित इंडियन ओयल पेट्रोल पम पर नौकरी कर रहा था उसने साथ दिसंबर को साड़े नौ बज़े के दर्मियान पेट्रोल पम्प मैनेजर के कैबिन से एक लाग बावन हजार नौसों रुपे नगत चुरा कर फरार हो गया इस संदरब में फिर्यादी ने शिकायत दर्स की जिस पर कारवाही करते हुए पुलिस ने टेकनिकल, ट्रेडिशनल और टैक्टिक्स का उपियोग कर कारवाही की और आरूपी को गिरफतार करने में कामियाबी हासल की इस संदर में वरिश्ट पुलिस सरेक्षिक राचेंद्र कुमार सानत ने अधिक जानकारी सांजा की दिली होती तो तेंची ख्रियार तेतिली गाड पेट्रोल पंपावरिल गाड धर्मेंद्र मिश्रा याचा गुरद दिली होती त्याने जुटियोरून जाय चावेड़िस त्यानुशंगा ने अपन ततका जबलपुर्ला जबलपुर्ला टीम रवाना कि दिली होती आपन सदर उनेजा तपास तांत्री ट्रेडिशनल तसस टैक्टिस वक्रून तेला तावेड घ्यून आठकेंशे अजर नुक्सीचारीज तससे जोन मोबाईल अस्ता एक लाग नुक्सीचारीज रुपर जा मुद्यमाल रिकोवर के लेला है सद्यातो आरुपी आठकेत आहे अनि आपन का एज़ेशित पोड़ीट कारवाई करेता हो तो साधारन का पंदरा जिवसा पास्षून नुक्रिला होता पिट्रोल पंपावर पन तेचा जे काम करनेशे पद्धात्यवा अंडिसिप्लीन वेड़ेवन येने या मुले त्या पुलिस ने इस दौरान आरुपी से कुल एक लाक नौसो चालीस रुपे का मुद्धिमाल सब क्या वही पुलिस द्वारा इस मामले में आगी की जांच चारी है कैमरा पोसन अखलेश भारत वाज के साथ दिशाहटवार बीसीन न्यूज नागपूर